पूर्वी दिली के जर्मेल कॉलनी में चोरों के हॉस्टे हुए बुलन दिन दहाडे दे रहे हैं चोरी की वार्दातों को अंजाम खजूरी खास थाना पुलिस ने गैंग्रेब के आरोपियों को किया गिरफतार डांस शो के बहाने हर्याना से दिली बुलाकर किया था गैंग्रेब पूल पे बोली पूर्वी दिली के कैराश नगर की जनता कहा सांसत के काम से नहीं है संतुष्ट विकास की रफतार है कमजोर पूर्वी दिली के विश्वास नगर में गंदे पानी से लोग परिशान गंदे पानी की वज़ा से लोगों में हो रही है तमाम विमारियां फिर भी प्रशाशन नहीं दे रहा ध्यान पूर्वी दिली के सूरज मल विहार में बलड डोनेशन क्याम का हुआ आयोजन लोगों ने बढ़ चड़ कर लिया हिलसा महिराओं ने भी किया रक्तदान नमस्कार आप देख रहे हैं CCN मैं ही मानी कटारिया शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबरों से पूर्वी दिली में बेखौफ चोरों का आतंक जारी है घटना थाना विवेग विहारी राके की है जहां बदमाशों ने दिन दहाडे चोरी की वारदात को अंजाम दिया और लाकों के माल पर हाद साफ कर दिया देखिए ये खास रिपोर्ट कहने को दिल्ले पुलिस देश की सर्वत्तम पुलिस मानी जाती है पर क्या बाकई में हमारी दिल्ले पुलिस सर्वत्तम कहलाने लाइक है ऐसा हम इसलिए नहीं कह रहे हैं क्योंकि हमें दिल्ले पुलिस से बैर है बलकि यह हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जमीनी हकीकत कुछ और आए दिन चोड़ी और लूट की बारदात सुने को मिलती हैं वहीं हम ताजा चोड़ी की बारदात की बात करें तो विवेक प्यार थाना चेत्र की है जहां चोरों ने दिन दहाड़े एक घर में गुशकर लाखों के गहनों पर हाथ साफ कर डाला यह तीन तारिक है किपे जिए ने में 5 अशुक ऐखे चितने अब मिधे को लाख पर इता यह रखा हुआ था यह तो यहां से सीथ गौडरज पूरा खुला हुआ था अचा। पूरी सभान जाकी चीदेक कुछ भी नीवतारी चीदे आए गई और पूरी गौदरीज पगईरा उट याग सभानी बीनाए था पूररा जोटु लुटू पुरागर पहला हुआ था शमान गोद्रीज का बास हो गजसमे जॉल्री बगेर राखी तिन वहीं के कपड़े अप्ड़े गिर्व हुए थे और वहीं से सीद हें गोद्रीज में जाके देखी तो जॉल्री बगेर कुछ नहीं थे फ्राव कुछ भी मेरे पूरा सप्काम चला गया पुलिस में आया, पुलिस में आया आए ति क्रावी म्राइंच बाले भी आए, अभी तक कोई शुराप नहीं मिला पीडिक परिवार किसी काम से घर से बाहर गया हुआ होता है पर जब घर लोटकर आता है तो घर का नजारा देखकर सन रह जाता है दुच काम ने कि अभी पुछ से आपको बता दें कि जिल्मिल कॉलानी पॉस इलाकों में आती है चांट चोरी की बारदाते बहुत ही कम देखने को मिलती है ऐसे में दिन दहाड़े चोरी की बारदात से परिवार भी सक्ते में हैं और उन्हें उमीद सिर्फ दिल्ली पुलिस से है साथ ही पीडिक परिवार ने पुलिस पर भी सवाले निशान खड़ी किये हैं और कहा है कि अगर पुलिस चाहे तो 24 घंटों के अंदर चोरू को पकड़ पकती है वहीं पुलिस की माने तो चोरू को पकड़ने की कोशिश की जा रही है अब देखना ये होगा कि पुलिस कब तक आखिर इन चोरू को पकड़ पाती है हर्याना के रौतक की रहने वाली एक डांसर से गैंग रेप करने वाले तीन आरोपियों को दिली के खजूरी खास थाने की पुलस ने गिरफतार कर लिया आरोपियों ने रविवार को कार्यक्रम में डांस करने के बाहर ने युफती को खजूरी खास बुला कर उसके साथ गैंग रेप किया था आपको बता दे कि तीनों बदमाश डांसर को बवाना के एक खेत में बने मकान में ले गए थे जहां तीनों ने डांसर के साथ सामूहिक दुशकन किया इसके बाद आरोपी खजूरी चौक पर युफती को छोड़ कर फरार हो गए सुबबार को पीडिता के बयान पर खजूरी खास थाने की पुलस ने केस दर्च कर लिया गुप्त सूशना पर पुलस ने खजूरी खास से तीनों को धर दबो चाथ दिली की साथ लोकसबा सीटों पर बारा मई को वोटिंग होनी है आईए जाने पूर्वी दिली में राजनीतिक नब्स कैसी चल रही है पूल पे बोल पर सीसी एन के रिपोर्टर्स ने जानी पूर्वी दिली के गांधी नगर के कैलाश नगर जाकर लोगों की राए मेरे खालते पांग शाल में उनकी तो हमने किसी ने सगल भी नि देखी ना जवी दुप में नजर आए ना किती चुफ में नजर आए यह शानसद है यह ना तो कभी किसी तो मुलाकात करते हैं यह अपना अंदर यह सी रूम में बैठे रहते हैं और लोगों से मिलते भी नहीं है। इस बात की लिए मैं एक बात हो होगों को लोगों से। इतना बेकार सानसद ये चुना है। शुल रहा है वहा था जासला记ी जो है वो ला पता है क्योंकि हमने आसतलनके सांसट को कभी छेत्र की समस्या के लिए लिए मिलते ही नहीं देखा और यही कारण है और वीजय Sp. अपना सांसत बार-बार बदलती है इस सांसत जो मुझूदा इस टाइम है उसको भी हमारे यहां से बदला जा रहा है क्योंकि उसका एक भी कारिया ऐसा नहीं है जो के जनता उसको दुबारा से चुने जो हमारे वर्तमान सांसादा है उनको जानती तक नहीं है क्योंकि छेतर से उनकी कनेक्टिविटी नहीं है बीच में एक दो बार सुना था वही गिरी चोपाल के रूप में वह यहां आए लोगों है कि अपनी समस्या रखी समस्या सुनके वह चले गए समस्याओं का हल हुआ नहीं है जनता यहां के वर्तमान सांसाद कुछ नहीं यह कभी नहीं 5 सालों में एक दफ़ा वो गिरी चोपाल लगाई थी वहीं पर ही देखा गया वाकि कोई नहीं करें हम लोग जाते वें यह चैत्री समस्यां यह कुछ ऐसी वैसी समस्यां लेकर जाते हैं तो वह उपलब्दी नहीं होते हैं और हमें तो सांसद ऐसा चाहिए जो जनता से जुड़ा हुआ हो जनता की दुख तकली में चुंते काई के लिए चुंते इसलिए हैं कि हम आने वाले दिनों में हमारे काम कार आंगे हमारे कार होंगे difference सांसद के रूप में जमीनी कषे हैं मेडम जो हमारे शेंतर की समझ सके और उसका कार सके यहां जितने भी अब तक सांसद एंप कार करने को थ्यारी नजर नहीं आते हैं विदयायक यह तैंट यह दो आज कि लवली जी पाता चलतागी कोई विदयायक होने पते नहीं चलता हमने नहीं देखा आज तक उनको पांच सालों में तभी निकलते बढ़ते भी सुनाने के मैं इसगेरी जी आ रहे हैं कर इंपोस्टर नहीं देखा उनका और एक वारी वहां गए ते विवेक वियार उनके ऑफिस पे तो कहते हैं जी हम अंदर नहीं है जब कि बाद में पता ल पॉट लिखानी चाहिए हम जाते नहीं दिखाए हैं अंदर हैं और अपिसवें निंगे उनके इन प्याइन अभी नेतजी अभी चले गए चले के चले गहें हम भी यह चाहते हम आपकी पार्टि का नाम निल ईल रहा हूं ऐसा साथा उदो hem और गांदीनेकर नेगा चो काम जी का तो नहीं मालूं कोई भी खार नहीं हो लेकिन अपने लागे लिए काम कि बहुत अच्छे काम करें कि शुरुआत की है पोल पे बोल की नए प्रोग्राम की जिसमें हम आपको गली कूचे से दिखाएंगे कि आखिरकार जो चुनाव आ रहे हैं उसके जो नतीजे हैं वो कैसे होंगे लेकिन उससे पहले जंता से राय ले रहे हैं कि उनको किस तरीके का सांसत अपने इलाके के लिए चाहिए तो आपको बता दे साफ़तौर पर हर इलाके के लोगों का ये कहना है कि सांसत ऐसा होना चाहिए जो जमेनी इस तर से लो से लोग परिशान गंदे पानी की वज़ा से आम जनता को जीना मुश्किल हो गया है गर्मी के चलते अस्तारा के गंदे पानी से लोगों में काफी आक्रोश है लोगों का कहना है कि गंदे पानी की वज़ा से लोगों में तमाम तरह की बिमारियां हो रही है साथ ही लोगों का कहना है कि कई बार हम इसकी शिकायत प्रशासन से कर चुके हैं लेकिन प्रशासन इस पर ध्यान नहीं दे रहा है कहीं पानी गंदा आता है या फिर कहीं पानी आता ही नहीं फिलाल बात करते हैं विश्वासन नगर की गली नंबर दो की जहां पर पानी की समस्या से लोगों को दो चार होना पड़ रहा है साथ यहां स्थानिय निवासी मौझूद है जिनके हाथ में आप देख सकते हैं पानी की बोतले जो की गंदे पानी से भरी हुई है लोगों को पानी इतना गंदा जाद मिल रहा है कि लोग इसे पीना तो दूर घर के और वी जो अन्यकाम है वो नहीं कर सकते हैं समस्याइजी पानी बहुत ज्यादा गंदार है और जब कि नवरात्रे का समय चल रहा है ना भी नहीं सकते हैं ना तेवे बदबुआती है ऐसा लगता है नहीं है कि हम सुद्ध है उसके बाद पी तो बिलकुल सकते ही नहीं है पीच बीच में कई बार इसकी सिकायत दे चुके हैं कई महीनों से बार-बार शेकाईट कर चुके हैं चितुरी विदायग भी फोन कर चुके हैं जल बोड के को लेकिन बीकम सीग कलॉनी में अभी तक चफाई का पानी ये जमना पार में कोई सब पानी अभी तक नहीं आया है बदवू इतनी है पानी में ना भी सकते ना पन बहुत ज़्यादा हो रही है पानी बहुत गंदा आ रहा है जिससे इंसान पी भी नहीं सकता और पी बदबू तो दिमाग में चड़ रही है बस परेशानी तहरी पीने की देखो अब भी पी के बीमार उल्टे टटे लग रहे है पूर्वी दिली के नेताओं ने आम आदमी पार्टी के कॉंग्रस से दिली में समझोते को हर्याना से जोडने पर अपनी प्रतिक्रिया चाहिर की है जहां एक कॉंग्रस नेता ये कहते नजर आ रहे हैं कि गड़ बंदन की बात सिर्फ दिली में हुई थी वहीं आप नेता का कहना है कि हर्याना और दिली दोनों जगा गड़ बंदन होना जरूरी है दिली के प्रवारी पीशी चाको साब ने बहुत किलियर बात किया है अभी दिली के गड़ बंदन की बात है और जहां तक हर्याना के गड़ बंदन की बात है अभी कोई बात नहीं है इस तरिके की और होगी तो हाई कमेंड फैसला करेगी इस बात के लिए कि कहां गड़बंदन करना है कहां नहीं करना है यह हमारे लेवल की चीज नहीं है यह तो राउल गान्दी जी जो हमारे कांगेस के देख्षे वोत है करेंगे यह जो वहां के प्रवारी वोत है करेंगे दिल्ली के प्रवारी ने सिर्फ दिल्ली के गड़बंदन की बात की है अब यह हराने के गड़वंदन की कोई बात नहीं है और अगर कोई होती भी है तो उसके लिए हाइज करेगा गडबंदन क्यों करना चाह रहे हैं गडबंदन इसलिए करना चाह रहे हैं कि जो लॉट वोट बटे नहीं और हम बीजेश्पी को को शिक करे पाएं तो इसके तो वह जीट जाते अगर 9 वीजे वी वोट डिवाइट न पूरभी दिली के सूरज मलविहार में ब्लड डोनेशन कैम का योजन किया गया क्या में भारी संख्या में हसा लेकर लोगों ने ब्लड डोनेट किया वहीं कैम्प में आई लोगों ने एक दूसरे को जाग्रूप कि कि बढ़ चड़ कर ब्लड डोनेट कैम में हिस्सा लेना चाहिए जोसे जरूरत के समय किसी की जान बचाई चाह सके हमारा लक्ष लगबग डेड़ सो यहां पर कारे करता जो है रक्तदान करेंगे अब तक 40-50 कर चुके हैं और इस तरह के अनेक अगले वर्ष हमने यह योजना बनाई है कि दिल्ली में हम अपने पूरे विभाग में यमना बार में लगबग ऐसे चार स्थानों पर इस परकार क का योजन करेंगे उसमें 109 समाज के लोगों ने रक्तदान किया था और हम पूरा वर्ष पर कोई ना कोई समाज सेवा का जिवन था उन्से परहना लेकि कोई ना कोई समाज सेवा का काम करते रहते हैं यह भी लगते हैं अभी 14 तारी को तर्लुक परी के 34 बलोक में पूर्वीदिली के शकरपूर में भगवान श्री राम की शोब यात्रा निकाली गई यह शोब यात्रा इलाके के मंदिर से शुरू होकर विबिन गलियों से होती हुई स्कूल ब्लॉक के श्री राम मंदिर परीसर में जाकर पूरी हुई शोब यात्रा में पालकी में भगवान राम परिवार भगवान भोले शंकर पारवती राम सीता और लक्षमन की चाक्या भी सुशोबित थी लोगों ने जगा जगा फुलों की बारिश कर इसका भिनन्दन किया शोब यात्रा में विशेश बैंड की धुन पर शद्धालूओं ने पूरी मस्ती में जूम रहे थे इससे पूरे इराके का वातावरन राम मई हो गया राम नौमी की रहियात्रा निकाली जे रहे हैं स्री किरसन मंदिर सकरपूर की ओर से पचास साल का सांदार इतियास है जो इतनी पव्या प्यात्रा देख रहे हैं हम लोगों को सुविदाय देते हैं साथ ही हम लोगों के लिए भक्ति का भी बहुत बढ़िया हमारे दो बार कथाओं का आयजन होता है लोगों को सुभीदा देते हैं सकरपूर के बहुत लोग हमारे साथ उत्सुक होते हैं जुटने के लिए ऐसी हर साल जो है पावन परवो ये त्रेता युग से राम जी कवाय थे त्रेता युग में तवी से अब नोमी आ रही है कि दो ही अवतार होए हैं हर मा के पेट से और आया है पर ये दो अवतार मा के पेट से नहीं आये ये तो प्रघट हुए रामान में पढ़ो भज़े प्रगट करपाला दीन दयाला ऐसे ही हमारे भवान कर्ष्णमी और प्रगट हुए फिलाल पूर्वी दिली खास में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं सीसेन के साथ नमश्कार